यहाँ पर हमारे पास एक द्विघात समीकरण है और इसे हमें हल करना है। तो क्यों ना इस वीडियो को तुम यहाँ रोक कर इसे खुद से हल करने की कोशिश करो और x का मान निकालो और फिर वापस आओ। तो चलो देखते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास जो द्विघात समीकरण है वो है छः गुणा x का वर्ग ऋण 120x धन 600 जो बराबर है शून्य के। अब यहाँ पर जो ये गुणांक हैं ये है छः ऋण 120 और धन 600, कुछ बड़े से लग रहे हैं यहाँ पे गुणांक गुणांक। अब यहाँ पर जो x का वर्ग है उसका जो गुणांक है वो है 6। मैं पसंद करूंगा कि अगर यहाँ पे जो गुणांक है वो एक हो जाए तो वो कैसे हो सकता है। यहाँ पे 6 है, हमें 6 से विभाजित करना होगा, लेकिन क्या बाकी के गुणांक 6 से विभाजित होते हैं? तो हाँ, 120 भी 6 से विभाजित होगा और 600 भी 6 से विभाजित हो जाएगा। तो चलो एक काम करते हैं, दोनों ही तरफ हम 6 से विभाजित कर देते हैं इस समीकरण के। तो यहाँ पर मैं बाईं तरफ 6 से विभाजित कर रहा हूँ हर एक पद को, और उसी तरह से यहाँ पर मैं दाईं तरफ भी 6 से विभाजित करूंगा ताकि हमारा समीकरण बदले ना। तो अब हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा छः बटा छः तो हो जाएगा एक जो हमें चाहिए था, तो यहाँ पर हो जाएगा, हमें मिलेगा x का वर्ग, यहाँ पर ऋण 120 बटा छः जो हो जाएगा ऋण 20, तो ये हो जाएगा ऋण 20x, और यहाँ पे हमारे पास धन 600 बटा छः जो हो जाएंगे 100, तो ये हो जाएगा धन 100 और बराबर ये है शून्य बटा छः जो होगा शून्य के। अब यहाँ पर क्या इस द्विघात समीकरण को हम गुणनखंडित कर सकते हैं? तो वो हमने पढ़ा है बहुत बार, मैं जरा यहाँ पे फटाफट से बता देता हूं। हम जानते हैं कि अगर हमें कुछ दिया गया है, समझो कि x धन a गुणा x धन b, अगर हमें कुछ ऐसे दो पदों का गुणनफल दिया गया है तो ये जो है ये बराबर होता है यहाँ पर x का वर्ग धन हमें यहाँ मिलता है a धन b गुणा x धन हमें मिलता है यहाँ पर ab। तो ये एक द्विघात समीकरण है जिसका ये जो है ये गुणनखंडित रूप है। तो जरा अगर हम यहाँ पे नजर डालें, यहाँ पे जो x का जो गुणांक है वो होता है यहाँ पर दो संख्याओं का योगफल, यानी कि ये जो है ये ऋण 20 ये होना चाहिए दो संख्याओं का योगफल, और ये जो अचर है यहाँ पर ये जो 100 है ये होना चाहिए यहाँ पर दो संख्याओं का गुणनफल। तो यानी कि ये होना चाहिए a गुणा b और ये होना चाहिए a धन b। तो हमें अब ऐसी दो संख्याएं ढूंढनी है जिनका गुणनफल हो 100 और जिन्हें जोड़ने पर जिनका योगफल हो यहां पर ऋण 20।
अब अगर यहाँ पे नजर डालें तो अगर गुणनफल यहाँ पर जो है वो है धनात्मक, तो ये तो तभी मुमकिन है जब दोनों ही संख्याएं धनात्मक हो या दोनों ही संख्याएं ऋणात्मक हो। और यहाँ पे जो योगफल है वो है ऋणात्मक, तो ये मुमकिन तब है जब दोनों ही संख्याएं ऋणात्मक हो या जो बड़ी संख्या हो वो ऋणात्मक हो और एक दूसरी संख्या धनात्मक हो। तो अलग-अलग चिन्ह की तो नहीं हो सकती क्योंकि हमने यहाँ पे बात कर ली है कि दोनों ही या तो धनात्मक या तो ऋणात्मक होनी चाहिए। तो यानी कि हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे दोनों ही संख्याएं हमें ऋणात्मक चाहिए और यहाँ पे भी दोनों ही संख्याएं हमें ऋणात्मक चाहिए। तो अगर 100 गुणनफल की बात करें तो मेरे दिमाग में आता है ऋण 25 गुणा ऋण 4 जो हो जाएगा धन 100, या फिर ऋण 20 गुणा ऋण 5 जो हो जाएगा धन 100, या फिर ऋण 10 गुणा ऋण 10 भी तो धन 100 हो जाएगा। और साथ ही साथ ऋण 10 और ऋण 10 को जब हम जोड़ेंगे तो आएगा ऋण 20, यानी कि ये जो, जो दो संख्याएं हैं वो है ऋण 10 पहली संख्या और दूसरी संख्या भी है ऋण 10 जिनका गुणनफल हो जाएगा धन 100। और यहाँ पर एक संख्या है ऋण 10 और उसमें जब हम जोड़ेंगे, उसमें जब हम जोड़ेंगे दूसरी संख्या जो है ऋण 10 तो उसका जो योगफल हो जाता है वो हो जाता है ऋण 20। यानी कि ये जो a और b है वो दोनों ही ऋण 10 और ऋण 10 हैं। तो इस द्विघात समीकरण का जो गुणनखंडित रूप होगा वो होगा x धन a गुणा x धन b। तो मैं यहां लिख सकता हूं वो होगा यहां पर x धन a, a है यहां पे ऋण 10, तो ये हो गया पहला पद, गुणा दूसरा पद है यहां पर x धन b और b भी है यहां पर ऋण 10, तो ये हो गया इसका दूसरा पद और ये बराबर हो जाएगा शून्य के। तो इस द्विघात समीकरण को हमने गुणनखंडित रूप में लिख दिया। तो यहां पर x धन ऋण 10 हो जाएगा यहां पर x ऋण 10 और ये वाला पद भी यहां पर हो जाएगा x ऋण 10 और ये बराबर होगा शून्य के। अब x ऋण 10 गुणा x ऋण 10 ये हो जाएगा यहां पर x ऋण 10 का पूर्ण वर्ग जो बराबर होगा शून्य के। अब अगर दोनों तरफ में वर्गमूल ले लूं तो मुझे मिलेगा कि x ऋण 10 बराबर होगा धनात्मक या ऋणात्मक शून्य के, जो तो एक ही बात होती है, जो होता है शून्य। यानी कि अब अगर हम दोनों तरफ 10 से जोड़ देंगे तो हमें x का मान मिल जाएगा जो है 10। तो ये द्विघात समीकरण हल हो गया।